नमस्कार, मैं electro homeopath doctor Ranveer Shastri B A M S M D. आज मैं आपको इलेक्ट्रो होम्योपैथी के अतिरिक्त कुछ खास मेडिसिन बताने वाला हूँ, जो पित्त की थैली की पथरी में ये समझो कि 99 परसेंट वह कार्य करती हैं। तो देखिए, इसमें इलेक्ट्रो होम्योपैथी में एक दो दवाइयाँ हैं। उन दवाइयों को बताने से पहले यह समझ लेना बहुत आवश्यक है कि अगर आपका लीवर सक्सेस नहीं है, लीवर ठीक नहीं है, लीवर फैटी है, तो ठीक होने में समय ज़्यादा लग जाता है। कई बार दवाओं का रिजल्ट नहीं आता है, उसका कारण सिर्फ एक होता है और वो होता है लीवर का ठीक से काम ना करना। क्योंकि लीवर अगर ठीक से काम नहीं करेगा, लीवर फैटी होता होगा, तो लीवर का जो लीवर रस है वो जो पित्त की थैली में पहुंचता है वो नहीं पहुंचेगा और वहाँ पर खुश्की रहेगी। और जब वहाँ पर सूखापन रहेगा तो जो कुछ भी पित्त की थैली के अंदर जो लीवर के रस के साथ जो कण आते हैं, जो लिम्फ के साथ जो कण आते हैं, वो कण ही बाद में सूख करके और पथरी का रूप ले लेते हैं। तो ये तो रही बात वो, चलिए मुख्य बात पर पहुंचते हैं कि इलेक्ट्रो होम्योपैथी की कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं। देखिए, बॉडी के अंदर किसी भी जगह पर कोई अगर थैली है, उस थैली में काम करने के लिए हमारी सी फोर मेडिसिन बहुत अच्छा कार्य करती है। इसके साथ-साथ अगर हम एस फाइव और सी फाइव लेते हैं, स्क्रोफोलोसो का पाँचवा वॉल्यूम और कैंसोरोसो का पाँचवा वॉल्यूम, तो ये दोनों हैं वो लीवर पर एकदम से ज़्यादा इफेक्ट करते हैं। लीवर की खराबी से कभी-कभी देखा गया है कि टाइफाइड जैसी बीमारी हो जाए, फीवर जैसी बीमारी हो जाए, तो वो भी ठीक नहीं हो पाती है। तो एस फाइव और सी फाइव का रिजल्ट उधर भी बहुत अच्छा है, लेकिन हम बात कर रहे हैं यहाँ पर सिर्फ पित्त की थैली के बारे में। तो पित्त की थैली के लिए, उसके इलाज के लिए हमें स्क्रोफोलोसो का पाँचवा वॉल्यूम और कैंसरोसो का पाँचवा वॉल्यूम, ये दोनों को हमें डी सिक्स में पंद्रह पंद्रह बूंदें हम दिन में तीन बार देते हैं। सुबह देते हैं, दोपहर को देते हैं, शाम को देते हैं। देने का तरीका क्या है कि पंद्रह बूंद दवा और उसमें लगभग आधे कप से कम पानी मिला लें, मिक्स कर लें और उसको पी लें। ध्यान रखने की बात यह है कि खाना खाने के आधा घंटे पहले और आधा घंटा बाद इन दवा का यूज़ नहीं करना है। या फिर इस बात को हम ऐसे भी कह सकते हैं कि दवा खाएं तो उससे आधा घंटे पहले कुछ नहीं खाएं और दवा खाने के आधा घंटे बाद तक कुछ नहीं खाएं। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण बात बताने जा रहा हूँ जो कि होम्योपैथिक में बहुत ही अच्छा कार्य करने वाली दवा है, और वो दवा है, मैं आपको ये फ़ोटो दिखा रहा हूँ। इस दवा को आप इसकी पंद्रह बूंदें सुबह और पंद्रह बूंदें सिर्फ शाम को लेनी है। इसकी पंद्रह बूंदें सुबह और शाम को जब लेनी है तो इसमें आप electro-homeopathy की दवाओं को अगर ले रहे हैं तो इनमें थोड़ा सा आप ज़रूर अंतर कर लें। किसी भी एक दवा को लेने के बाद में दूसरी दवा को लेते हैं तो हम अगर एक घंटे का अंतर कर लेते हैं तो दोनों दवाओं का अपना पूरा असर होगा और electro-homeopathy दवाइयों का कोई साइड इफेक्ट होता ही नहीं है। अगर आपने कोई दवा दूसरी ले ली है और इसके बाद में इस दवा को लिया है तो एक घंटे के अंतर से लेंगे तो पूरा इसका असर होगा। इसके अलावा और अगर कोई बात आपको पूछनी है या कोई बात करनी है तो आप हमें स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर कॉल करके आप हमसे जानकारी ले सकते हैं। धन्यवाद।